हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करते काफ़ी अच्छे होंगे। फैनकोड ECI women's T ten series का जो ये पांचवा मैच कवर करे Austria women's versus Spain women's के बीच में दोस्तों, इस टी टेन सीरीज़ का एक और बेहतरीन मैच कवर कर रहे हैं। और दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे क्या कुछ हमारे टीम कॉम्बिनेशन स्मॉली के लिए रहेंगी और क्या कुछ हमारे ग्रैंड लीग के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे। और हमने इस दोनों ही टीमों की ओर से दोस्तों काफ़ी सारे रिसर्च एंड एनालिसिस करने पर कुछ ऐसे भी ट्रंप प्लेयर्स इस मैच में आप सभी को देखने को मिलेंगे जो स्मॉली के साथ साथ मिनी जीएल और ग्रैंड लीग्स भी विन करा कर देंगे। और दोस्तों साथ ही जानेंगे कौन से वे प्लेयर्स रहेंगे जो आज के इस मैच में आप सभी को बैटिंग से स्कोर करके देंगी और कौन से वे प्लेयर्स रहने वाली जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही आपको बेहतरीन से बेहतरीन प्रॉफिट निकाल कर दे। और साथ ही जो हमारे कैप्टन एंड वाइस कप्तान के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शंस रहेंगे हम उनके बारे में भी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। वो चाहे आप स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या फिर ग्रैंड लीग्स में कर रहे हो, तो ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिलेंगे, तो बिना स्किप किए एंड तक देख लीजिएगा। और दोस्तों सबसे पहले जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों आने वाले सारे वीडियो को नोटिफिकेशन वगैरह आपको मिलते रहेंगे। और वैसे भी आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। और अभी दोस्तों हम चलते हैं प्लेयर प्रेडिक्शन के बारे में डिटेल्स में कवर कर लेते हैं। और भाइयों सबसे पहले तो आप सभी लोग देख रहे हो FANTASY CRIC FAN के telegram channel को, जहाँ पे जुड़ना आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो आफ्टर लाइन ऑफ फाइनल टीम इसी टेलीग्राम पे अपडेट कर देते हैं, जिस टीम से हमारी खुद की अपनी इन्वेस्टमेंट होती है। और ऑफिशियली हमारे रियल टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए किसी को भी यहाँ पे सर्च नहीं करना। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करोगे तो नीचे जो हमने आपको लिंक दिए हैं उसी लिंक पर क्लिक करोगे ना, डायरेक्टली हमारे रियल टेलीग्राम पे ही जुड़ेगा। और दोस्तों हमारे ही नाम से लोग स्कैम कर रहे हैं और पैटिंग के नाम पे काफ़ी सारे यूज़र्स के साथ फ्रॉड भी हुआ, पर जेन्युइन एक जो मेरी फ्री टीम रहती है टॉस और बैटिंग ऑर्डर के बाद इसी चैनल पर टीम को अपडेट कर देंगे। तो जुड़ने के बाद मैच के टाइम सिर्फ लास्ट के मिनट में हमारे टेलीग्राम पे एक्टिव रहना, ताकि मेरे से जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह रहेंगे या फिर इनकी ऑफिशियली playing eleven batting order में कुछ भी चेंजेस होते हैं तो इसके सारे अपडेट्स इसी चैनल पर देंगे। तो जुड़ने के बाद मैच के टाइम सिर्फ लास्ट के मिनट में सिर्फ हमारे टेलीग्राम पे एक्टिव ज़रूर से रहना। और बाकी दोस्तों अभी हम चलते हैं match prediction के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर इनकी मैच इन्फॉर्मेशन के बारे में। ECI women's T ten super women's Spain series का दोस्तों ये पांचवा मैच है जो आपको 10 बजे करीब में कस्टमर ओवल पर ये मैच स्टार्ट होता हुआ देखने को मिलेगा आपको। और जिनकी एवरेज स्कोर की बात करते हैं तो आपको 60 से 90 के बीच में स्कोर बनते हुए दिखेंगे। और पिच एक तरह से यहाँ पर बैलेंसड ही नजर आएंगे दोस्तों, जहाँ पे बॉलिंग और बैटिंग दोनों को इस वेन्यू पर अच्छे खासे हेल्प मिल रहा है। ये चीज़ें आप रिसेंट के मैचों में भी इस वेन्यू पर देख चुके हो। और इस वेन्यू पर देखोगे तो यहाँ पर इनकी जो वेन्यू स्कोरिंग पैटर्न है टी टेन के जा रहे सारे जितने भी ई सी एस का मैचेस होते हैं तो इसी मैच इसी वेन्यू पे ही ज़्यादातर आपको ई सी एस टी टेन के मुकाबले देखने को मिलते हैं, चाहे वो मेंस का हो या फिर वुमेंस का हो। तो बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने इस वेन्यू इस वेन्यू पर टोटल दो सौ बार विन करके आ रही है और बॉल फर्स्ट करने वाली टीम 260 बार इस वेन्यू पे विन की है। तो ये इनका वेन्यू स्कोरिंग पैटर्न है। और दोस्तों हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। जो लोग भी अभी तक हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो मैच के टाइम सिर्फ लास्ट के मिनट तक लास्ट के मिनट तक सिर्फ हमारे टेलीग्राम पे एक्टिव रहना, ताकि जो भी इनकी officially playing eleven batting order में अपडेट्स वगैरह होता है या फिर मेरे जो भी फाइनल टीम होती है वो चाहे ग्रैंड लीग की टीम हो या फिर स्मॉल लीग की टीम हो, इसी टेलीग्राम पे अपडेट कर देंगे। तो यहाँ पर जुड़ने के लिए सर्च नहीं करना, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक मिलेगा आपको, उसी लिंक के थ्रू जुड़ जाना। बात करते हैं यहाँ पर जो स्पेन वुमेन्स की टीम है, देखोगे तो रिसेंट के अपने दो मुकाबले में एक विन और एक लॉस करके आ रही है और इनकी ही टीम की ओर से स्पेन वुमेन्स की ओर से पायल एज ओपनिंग बैटिंग कराते हुए दिखेंगे, जो left hander batsman left arm orthodox bowling कराते हैं और अपने टी ट्वेंटी के चार मुकाबले के अंदर तिरसठ रन इक्कीस का एवरेज और छः विकेट दोस्तों। दोस्तों रिसेंट के अपने टी टेन के दो मुकाबले में देखोगे तो फर्स्ट मैच जो था इनका बीस रन का स्कोर, एक विकेट, दो ओवर के बॉलिंग और लास्ट के मुकाबले में डक पर आउट, वहाँ पे इन्होंने एक भी विकेट भी नहीं निकाले, पर इन्होंने दो ओवर के बॉलिंग करा। ऑलमोस्ट ये हमारे टीम के एक मेन ऑलराउंडर्स रहेंगे जो बॉलिंग और बैटिंग कराकर दे रही है और मिनी जीएल ग्रैंड लीग की टीम्स वगैरह में आप इन्हें कैप्टन एंड वाइस कप्तान भी करके जा सकते हो। फिलहाल अभी हम स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट करो और अभी एज अ प्लेयर इनको पिक करेंगे, पर जीएल के अगर आप इन्वेस्टमेंट हो तो फिर आप इनको एक से दो टीमों में कैप्टन वगैरह ग्रैंड लीग के टीम्स में ज़रूर से ट्राई करना। उसके बाद यहाँ पर नोमी की बात करते हैं, right hander batsman right medium fast bowling कराते हैं। चार मुकाबले में एक सौ बावन रन, जहाँ पे टोटल तीन विकेटें था दोस्तों इनकी, और इनकी जो फॉर्म है ना बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही है। फर्स्ट मैच में ही पैंतालीस का स्कोर करके वन विकेटें निकाले और दूसरे मैच में बाईस का स्कोर जीरो विकेटें, दो ओवर के बॉलिंग, और ये आपको डेथ के भी बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। तो इस मैच के one of the best options रहेंगे। फिलहाल एज अ प्लेयर इनको हम पिक करके चलेंगे और आप इन्हें भी मिनी जीएल और ग्रैंड लीग की टीम्स वगैरह में कैप्टन वगैरह ज़रूर से पिक करना। उसके बाद यहाँ पर जो अमे ब्राउन नजर आएंगे, right hander batsman right medium fast bowling कराते हैं और आठ मैचों में सतहत्तर रन पंद्रह का एवरेज छः विकेटें थे। और रिसेंट फॉर्म देखोगे तो फर्स्ट मैच में ही सोलह का स्कोर करके दो विकेटें, जहाँ पे इन्होंने दो ओवर के बॉलिंग करा और लास्ट के मुकाबले में आठ का स्कोर जीरो विकेटें, जहाँ पे इन्होंने भी दो ओवर के बॉलिंग करा रहे। तो ऑलमोस्ट ये जो आपको टॉप के तीन प्लेयर्स दिखेंगे ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे लिए स्मॉली के भी रहेंगे और ग्रैंड लीग्स और मिनी जीएल्स के टीम्स वगैरह में भी कैप्टन और वाइस कप्तान करना। तो यहाँ से इन तीनों को ही पिक करेंगे और ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। अब बर्ड का देखोगे तो लास्ट के मुकाबले में ये डीएनपी रहे थे, हालांकि इससे पहले एक मुकाबले में इनको मौका मिला था जहाँ पे दो रन का स्कोर किए, तीन मैचों में सिर्फ पाँच ही रन इनके नाम है और इस मैच में ये खेलते भी हैं तो हम यहाँ से इनको जीएल के टीम में ही रखेंगे और इस बॉलिंग में बिल्कुल भी ड्रॉप कर रहे हैं, इनको रखने से भी हमें कुछ खास प्रॉफिट वगैरह रहेगा नहीं। अब यहाँ पर जो मिर्जा का फॉर्म है दोस्तों, राइट हैंडर बैट्समैन है, सात मैचों में तेरह रन, रिसेंट के दो मैचों में जीरो और बारह का स्कोर किया। अब देखोगे तो ना तो बैटिंग से इनका कुछ खास बेहतरीन रिकॉर्ड है। अब खुद समझ सकते हो कि सात मैच में सिर्फ तेरह रन का ही स्कोर किए, तो इनको रखने से हमें कुछ खास प्रॉफिट वगैरह होगा नहीं। फिलहाल अभी इनको यहाँ से हम ड्रॉप करके जाएंगे और यहाँ पर और नीचे आओगे तो एल्स्पिथ का भी कुछ खास बेहतरीन फॉर्म है नहीं, राइट हैंडर बैट्समैन है, आठ मैचों में टोटल एक सौ बावन रन, इक्कीस का एवरेज और रिसेंट फॉर्म में एक ही मुकाबले के लिए जहाँ पे सोलह का स्कोर किया। बैटिंग ऑर्डर पाँच से सात नंबर पर रिस्क लेना होगा तो फर्स्ट टीम इनकी टीम बैटिंग कराती है तो आप इन पर रिस्क लेकर जा सकते हो। बाकी मुस्कान की बात करते हैं, छः मैचों में सोलह रन और रिसेंट फॉर्म पाँच रन का स्कोर किया दोस्तों।
जो अगर आप जसप्रीत का देखोगे तो लास्ट के मुकाबले में एक दो ओवर के बॉलिंग कराकर एक विकेट निकालो और पाँच मैच में इनको तीन विकेटें मिले हुए, जो कि राइट मीडियम फास्ट बॉलिंग कराते हैं और दो ओवर कंप्लीटली आपको बॉलिंग डालेंगे और दो टी टेन फॉर्म ठीक ठाक है इनका और अपने स्मॉलिंग में एज अ प्लेयर इनको पिक करके जाओ। उसके बाद यहाँ पर उशवा सैयद को ग्रैंड लीग के टीम्स में रखते हैं क्योंकि एक सदा ओवर की ये बॉलिंग कराने के टी ट्वेंटी के आठ मैचों में सिर्फ इनको दस ही विकेटें मिले हुए, तो यहाँ से इनको भी अभी आप जीएल के टीम्स में ही पिक करो। दोस्तों मोहम्मद ने ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग करा, पर एक मैचों में सत्ताईस रन एक विकेट इनके नाम था। और यहाँ पर जो रवि मुश्ताक की बात करते हैं तो रिसेंट के मुकाबले एक खेले जहाँ पे जीरो विकेट एक ओवर के बॉलिंग था और यहाँ से खेलते भी है, तो फिलहाल अभी इनको हम जीएल के टीम में ही पिक करके चलेंगे। और बेंच प्लेयर्स इनके जो भी प्लेयर खेलते हैं दोस्तों सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपको ऑफिशियली हमारे रियल टेलीग्राम पे टीम मिल जाएंगे। और यहाँ पर जुड़ने के लिए किसी को भी सर्च नहीं करना रहेगा, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जो लिंक दिए हैं उसी के थ्रू जुड़ जाना। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर जो ऑस्ट्रिया वुमेन्स की बात करते हैं तो इनकी टीम ने रिसेंट के अपने एक मुकाबले खेले जो ये विन करके आ रही है दोस्तों, काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम भी है। तो सबसे पहले इनकी ओपनिंग बैटिंग से स्टार्ट कर रहे हैं। इनकी टीम की ओर से एंड्रिया कराते हुए दिखेंगे, right hander batsman, right medium fast bowling कराते हुए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के पाँच मैचों में टोटल एक सौ उनसठ रन, उन्नीस का एवरेज, जीरो विकेट जहाँ पे बारह ओवर के बॉलिंग कराए थे। हालांकि लास्ट के मुकाबले में टी टेन के फॉर्म देखोगे तो चालीस का स्कोर करके जीरो विकेट जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग, ऑलमोस्ट ये भी आपको बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करा कर दे रहे। और मिनी जीएल ग्रैंड लीग की टीम्स में आप इन्हें भी कैप्टन ट्राई कीजिएगा। फिलहाल इस इन्वेस्टमेंट है तो अभी हम एज अ प्लेयर इनको पिक करके चलेंगे। प्रिया भी हमारे टीम के इस मेन बैटिंग, अब देखोगे तो लास्ट के मुकाबले टी टेन फॉर्म से काफ़ी बढ़िया बैटिंग कराए और ऑलमोस्ट औसत भी टी टेन के अंदर ठीक ठाक था। अब इनका करियर स्टार्ट देखोगे तो टी ट्वेंटी के तेईस मैचों में टोटल एक सौ अड़सठ रन, नौ का एवरेज, एक विकेट और दो ज़्यादा ओवर की ये बॉलिंग कराएंगे भी नहीं। तो अभी ये सब बैटिंग ऑप्शंस के तौर पे फर्स्ट टीम में टीम इनकी बैटिंग कराती है तो अपने टीम में इनको ज़रूर से ट्राई करके जाना। उसके बाद यहाँ पर महादेवा की बात करें तो दोस्तों टी ट्वेंटी के पाँच मैचों में टोटल एक सौ पाँच रन, जहाँ पे इक्कीस का एवरेज और छः विकेटें भी थे। अठारह ओवर के छः ओवर में बॉलिंग करा गए, सॉरी पाँच मैचों में आठ छः विकेटें निकाला, टोटल अठारह ओवर के बॉलिंग कराए थे और लास्ट के मुकाबले में जीरो विकेटें, दो ओवर के बॉलिंग। वैसे भी इस मैच के डिफरेंशियल ऑप्शंस और बहुत कम लोग अपनी टीम में पिक करके जाएंगे, रिस्क लेना होगा तो अपनी टीम में इनको ज़रूर से पिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो इंटरनेट की दोस्तों बात करते हैं, right hander batsman off breaker bowling है। टी ट्वेंटी के बाईस मैचों में टोटल इन्होंने दो सौ बाईस रन, पंद्रह का एवरेज और तीन ही पाँच ही विकेटें थे। टोटल चौवालीस ओवर के बॉलिंग कराकर लास्ट के मुकाबले में एक विकेटें निकाले, एक ओवर के बॉलिंग कराए थे। हालांकि देखो रिस्क ले पा रहे हो तो टीम में इनको ज़रूर से पिक करना, क्योंकि इनकी बैटिंग ऑर्डर में कभी कभार चेंजेस होते रहते हैं। तो यहाँ से मुझे नहीं लगता कि स्मॉल में इनको रखने से हमें कुछ खास प्रॉफिट वगैरह भी होगा। उसके बाद यहाँ पर बुशरा की बात करते हैं, right hander batsman right medium bowling कराते हैं और टी ट्वेंटी का अट्ठाईस मैचों में टोटल दो सौ चौदह रन, नौ का एवरेज और जीरो विकेट। अब देखोगे तो ना तो बैटिंग से ही कुछ खास बढ़िया फॉर्म, ना तो बॉलिंग से ही देखने को मिलेंगे। तो मेरे हिसाब से ये ग्रैंड लीग के सेफ रहेंगे। और यहाँ से बॉलर को भी जीएल की टीम में रखते हैं। पाँच मैचों में टोटल सोलह रन का स्कोर किए थे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आओगे तो इनके पास जो टीम के मेन बॉलिंग है, देखोगे तो सुषमा ने लास्ट के मुकाबले में जीरो विकेट दो ओवर के बॉलिंग करा। हालांकि इनकी करियर स्टार्ट्स मुझे मिला नहीं, मिलता है जैसे आपको अपडेट कर देंगे टेलीग्राम पे। और बाकी इनके पास जो टीम के मेन बॉलिंग है तो आपके पास वेलेंटीना नजर आएंगे दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर और कोमती भी नजर आएंगे। कोमती रेड्डी इस मुकाबले के डिफरेंशियल रहेंगे दोस्तों। लास्ट के मुकाबले में एक विकेट दो ओवर के बॉलिंग कराए थे। बाकी यहाँ से वेलेंटीना के साथ जा रहे हैं। अब देखोगे तो लास्ट के मुकाबले में दो विकेट, वो भी दो ओवर के बॉलिंग था। तो टी टेन करियर एज ठीक ठाक और दोनों को ये एज अ प्लेयर पिक करके जाना। बेंच प्लेयर्स इनके दोस्तों जो भी प्लेयर खेलते हैं सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपको ऑफिशियली हमारे रियल टेलीग्राम पे टीम अपडेट्स कर देंगे। और हमारे टेलीग्राम से जुड़ने के लिए किसी को भी सर्च नहीं करना, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक दिए हैं, उसी लिंक के थ्रू जुड़ जाइएगा। बाकी दोस्तों अभी हम चलते हैं अपनी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों देखो, मैंने काफ़ी रिसर्च के बाद ऐसे सेफ टीम के साथ इन्वेस्टमेंट करा और जिसको भी जो चीज़ें चेंजेस करना होगा अपने रिस्क बेसिस पे चेंजेस करना। हमने ज़्यादातर ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में प्रेफर किया, जो कि छः ऑलराउंडर्स के साथ हम जा रहे हैं। तीन बॉलर्स, एक बैट्समैन, एक विकेट कीपर है। अगर आपको जो चीज़ें गलत सही लग रहा हो वो आप चेंजेस कर लीजिएगा। और मेरे हिसाब से ये मेरे सेफ टीम है और हम इसी टीम के साथ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अब देखोगे तो कैप्टन और वाइस कप्तान के लिए पहल भी इस मुकाबले का one of the best option रहेंगे। वाइस कप्तान हम यहाँ से नोमी के साथ जाएंगे। अदरवाइज आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन ऑलराउंडर से रहेंगे जो कि वाइस कप्तान पर रिस्क ले सकते हो। पर मेरे हिसाब से ये सेफ टीम है और आप इसी टीम के साथ इस स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। पर मेरे फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे सिर्फ लास्ट के मिनट तक एक्टिव रहना और जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे हमने आपको टेलीग्राम का लिंक दे दिए, तो जुड़ जाना दोस्तों। बाकी अभी हम मिलते हैं अगले वीडियोस में किसी नेक्स्ट मैचेस की प्रेडिक्शन के साथ।